हमें पता है कि धरती पर जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन बहुत महत्वपूर्ण है। जलीय वातावरण में ऑक्सीजन का निर्माण करने वाले और ऑक्सीजन का उपयोग करने वाले अनेक सूक्ष्म जीव होते हैं। ये जलीय परिस्थितिकी तंत्र के निर्माता के रूप में काम करते हैं। इसी परिस्थितिकी तंत्र पर अन्य प्राणी निर्भर होते हैं। साफ पानी में रहने वाले सूक्ष्म जीव पानी में ऑक्सीजन की मात्रा को बनाए रखने में मदद करते हैं। गहरी सतह पर जो सूक्ष्मजीव होते हैं वे जैविक उपचारों में सहायक होते हैं। क्या आप जानते हैं जैविक उपचार किसे कहते हैं? तेल जैसे पदार्थ, विषैले रासायनिक पदार्थों और अन्य प्रदूषकों से दूषित वातावरण को साफ रखने के कार्य को जैविक उपचार कहा जाता है। ये जीवाणु उन विषैले पदार्थों को निकालने में भी उपयोगी सिद्ध होते हैं जो मिट्टी में घुलकर भूजल को दूषित करते हैं या गहरी सतहों तक पहुंचते हैं। हम मानव अनेक कृत्रिम यौगिकों का उपयोग करते हैं। ये जीनोबायोटिक यौगिक प्राकृतिक तरीके से निर्माण नहीं होते हैं। उदाहरण के लिए कीटनाशक दवाइयां, रंग बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाले पदार्थ अर्थात डाई, सॉल्वेंट्स इत्यादि। इन सभी हानिकारक पदार्थों के अपघटन में ये सूक्ष्मजीव सहायता करते हैं। चलिए इसका एक उदाहरण देखते हैं। बैक्टीरिया की कुछ जातियां भारी भरकम धातु को गलाने का काम करती हैं, जैसे जेमेला जाति के बैक्टीरिया, मिक्रोकोस जाति के बैक्टीरिया और हफनिया जाति के बैक्टीरिया। ये सूक्ष्मजीव लीचिंग जैसी प्रक्रिया में भी बहुत उपयोगी सिद्ध होते हैं। इसमें सूक्ष्म जीवों की मदद से निम्न स्तर के कच्चे अयस्कों से धातुओं को प्राप्त किया जाता है। सूक्ष्म जीव तांबे, सोना और यूरेनियम जैसे धातुओं को अयस्क से अलग करने में काफी उपयोगी सिद्ध होते हैं। हरे रंग ले अलगे जैसे सूक्ष्म जीव पेट्रोलियम भी तैयार कर सकते हैं। स्थलीय परिवेश में सूक्ष्म जीव एक महत्वपूर्ण काम करते हैं। इन सूक्ष्म जीवों में एक विशेषता क्षमता होती है जिसके कारण वे कार्बन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन जैसे मूल तत्वों का पुनर्निर्माण कर सकते हैं। ये तत्व हमारे जीवन के लिए आवश्यक होते हैं। पोषक तत्व चक्र अर्थात न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में भी सूक्ष्मजीव एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सभी प्रकार के सजीवों के लिए आवश्यक पदार्थ उन्हें उसी रूप में प्राप्त हो, इसका सूक्ष्मजीव विशेष ध्यान रखते हैं। सूक्ष्मजीव जैविक पदार्थों के विघटन और बायोडिग्रेडेशन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इस प्रक्रिया में सूक्ष्मजीव जटिल जैविक पदार्थों को छोटे-छोटे कणों में परिवर्तित करते हैं, जिनसे कार्बन निर्माण होता है जो अन्य प्राणियों द्वारा उपयोग में लाया जाता है। वनस्पतियों के साथ साहचर्य।
वे बैक्टीरिया जो वातावरण से नाइट्रोजन लेकर पौधों के विकास में मदद करते हैं, उनका वनस्पति जगत के फली वाले पौधों, इनमें मटर, फलियां, दूब, रिचका जैसे पौधों का नाम आता है, के साथ नजदीकी साहचर्य होता है। नाइट्रोजन नियतन अर्थात नाइट्रोजन फिक्सेशन की यह प्रक्रिया सिर्फ कुछ ही बैक्टीरिया में पाई जाती है। नाइट्रोजन नियमन, नाइट्रोजन फिक्सेशन की यह प्रक्रिया सिर्फ कुछ ही बैक्टीरिया में पाई जाती है। इसमें वे वातावरण से नाइट्रोजन लेकर उसे अमोनिया में परिवर्तित करते हैं, जिसे प्राणियों और वनस्पतियों द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। खेती के कामों के दौरान जमीन में नाइट्रोजन की मात्रा में कमी आती है या वो निकल जाता है। नाइट्रोजन फिक्सेशन इस प्रक्रिया द्वारा हम नाइट्रोजन का पुनर्निर्माण कर सकते हैं। कुछ बैक्टीरिया पौधे के साथ साहचर्य स्थापित कर नाइट्रोजन के निर्माण का काम करते हैं और कुछ नाइट्रोजन फिक्स करने वाले बैक्टीरिया मिट्टी में या अन्य जलीय आवास में मुक्त स्वरूप में रहते हैं। क्या आपने कभी मूंगफली या मेथी के छोटे पौधों को देखा है? इनके जड़ों में जो छोटी गांठें होती है, क्यों ना आप स्वयं एक प्रयोग करके देखें। इनमें से किसी भी एक पौधे की जड़ लें और उसे अच्छी तरह से धो लें, उसे हाइड्रोजन पेरोक्साइड में डुबोए और उसके बाद 70% एथिल अल्कोहल में डुबोए। यह प्रक्रिया 4-5 बार दोहराएं। जड़ को फिर से एक बार निर्जंतुक किए गए पानी से धोएं और फिर जड़ की गांठ से एक छोटे से टुकड़े को काट लें। उस टुकड़े को 2 से 3 मिनट तक सफ्रानिन के घोल में रखें। फिर वो टुकड़ा कांच की स्लाइड पर रखें। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के नीचे रखकर उस स्लाइड का निरीक्षण करें। आपको गुलाबी रंग में छड़ के आकार का प्राणी दिख रहा होगा। यही राइजोबिया है। लिंचेस अर्थात काई में कवक और एल्गी में पारस्परिक संबंध होता है। काई उस सतह पर उगती है जहां अन्य प्राणियों का विकास नहीं हो सकता। इसीलिए इस प्रकार के संबंध वातावरण में नई बस्ती बसाने की प्रक्रिया को अधिक प्रोत्साहन देते हैं। माइकोर्जिया में पौधों की जड़ों में और कवक में इस प्रकार का पारस्परिक संबंध होता है। इस प्रकार के संबंध में कवक पौधों को बंजर मिट्टी से पोषक तत्वों को सोखने में मदद करते हैं। प्राणियों के साथ साहचर्य। गाय, भेड़ जैसे प्राणी जो अपना खाना चबा चबा कर खाते हैं, उनके प्राथमिक अन्न पचन में यह सूक्ष्मजीव बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इनके पहले पेट में, जिसे रुमेन कहते हैं, इनमें ये जीव होते हैं। ये न सिर्फ पोषक तत्वों के पचाने में मदद करते हैं, बल्कि वे अपने यजमानों के लिए कार्बन भी निर्माण करते हैं और वे इन प्राणियों के लिए प्रथिनों और विटामिन का भी स्रोत होते हैं।